राजस्तान का गुलावी शहर जैपुर जिसका हर कोना एक खुबसूरत दास्तान खुद में समेटे है इसी गुलावी शहर में अपनी राजसी आन बान और शान लिये बड़ी मजबूती से खड़ा है आमेर पैलस यानी आमेर का किला जैपुर से 11 किलोमीटर की दूरी पे स्थित है आमेर पैलस जो राजस्तान के सबसे बड़े खिलों में से एक है और आमेर नामक जिले का हिस्सा है आमेर शहर को मीना राजा एलान सिंग द्वारा स्थापित किया गया था सन 1592 इसवी में इसका निर्मान राजा मान सिंग द्वारा करवाया गया था जिससे बनने में 137 साल लगे थे ऐसा भी कहते हैं कि इसका नाम भगवान शिव के नाम अंबिकेश्वर पर पड़ा है और कुछ लोगों का ये भी मानना है कि इसका नाम देवी के अंबा नाम पर पड़ा इस किले के चार हिस्से हैं जिन में अंदर आने के लिए अलग-अलग दरवाजे हैं और मुख्य द्वार का नाम है सूरज पोल आमेर किला जिसका दरसल नाम अंबर किला है के सबसे खास हिस्सों में एक है दीवाने आम जहां राजा अपने प्रजा जनों की शिकायतों और फरियादों को सुना करते थे और उनकी समस्याओं का समाधान करते थे और अब रुख करते हैं आमेर पैलस के सबसे खुबसूरत हिस्से की ओर दीवाने खास या फिर कहें तो शीश महल शीश महल का निर्मार राजा जै सिंग ने 1621 से 1667 के दौरान करवाया था प्राचीन समय में महरानियों को खुले में सोने की सुविधा नहीं थी लेकिन उनकी इच्छा थी कि वो सोते वक्त तारों की च्छाओं का आनंद ले सकें और उनका दीदार कर सकें नतीजतन राजा ने अपने वास्तुकार को एक ऐसा महल बनाने को कहा जो इस समस्या का समाधान निकाल सके शीश महल में जलाई गई महज एक मुंबत्ती पूरे शीश महल को रोशन कर देती है आमेर का ये किला पौरानिक समय में निर्मित हिंदू और राजपूताना शैली में बना हुआ है दीवाने खास का निर्मान, राजा के खास महमानों और दूसरे शासकों और राज़दूतों से मिलने के उदेश से भी किया गया था आमेर के किले को 2013 में युनेसको विश्वधरोहर की सूची में भी शामिल किया गया है इसके अलावा जलेबी चौक, गनेश पोल, शिला देवी मंदर, त्रिपोलिया दौार, इत्यादी इस महल के विशेश आकर्शन है आमेर किले की कई विशिशिताओं में विशिष्ट है काली देवी का मंदर जिसे शिला देवी मंदर कहा जाता है 1560 वी में शिला देवी की प्रतिमा आमेर के राजा मान सिंग लेकर आये थे इसलिए एक कहावत जैपुर में प्रचलित है सांगा नेर को सांगो बाबो जैपुर को हनुमान आमेर की शिला देवी लायो राजा मान मान सिंग अकबर के सेना पती थे और उनके आदेश पर युद्ध लड़ने जाया करते थे एक बार जब वो बंगाल के गवर्नर नियुक्त किये गए तो जसोर के राजा केदार से लड़ाई लड़ने गए लड़ाई में विजय हासल करने के बाद वो शिला देवी की प्रत्मा को साथ में लेकर आमेर आए और भव्य मंदर में स्थापित करवा दिया यहां के शीश महल के स्तंभों पे नकाशी किया गया जादूई पुष्प यहां का विशेश आकरशन है जिसमें एक तितली का जोड़ा दिखता है इस पुष्प में साथ विशिष्ट अनोखे डिजाइन है जिन में मचली की पूँच, कमल नाग का फन, हाथी की सूण, शेर की पूँच, भुटा और बिच्चू इत्यादी बने हुए है किले के चारों तरफ की बारा किलोमीटर की चार दिवारी, इसकी सुरक्षा में तैनात, किसी मजबूत योद्धा की तरह खड़ी है 27 का चहरी, आमेर का एक विशेश अधिशासिक केंद्र था, जिसमें 27 कार्याले हुआ करते थे जिसमें सामान्य और व्यापारी वर्ग के लोग अपनी समस्याओं के निस्तारण के लिए आया करते थे भारत की मनमोहक शिल्पकला की अभूत पूर्व विरासत, आमेर के किले को देखने के लिए रोजाना देश विदेश से परेटक आते ही रहते हैं ऐसे ही खुबसूरत जगों की जानकारी प्राप्त करने के लिए अभी सब्सक्राइब करें हमारे चैनल भारत माता को